अभी तक स्वयं का वाहन न होने एवं सरकारी वाहन के निष्प्रयोज्य स्थिति में होने के कारण मैं प्रायः सार्वजनिक वाहन, सिटी बस या अन्य का प्रयोग करता हूँ। यह कष्टकारी तो है, क्योंकि कमर दर्द के संदर्भ में मुझे लगता है, लेकिन जीवन के महत्वपूर्ण सबक सीखने के लिए ज़रूरी भी। सिटी बस का सफ़र सब्र, समाज को निकट से जानने का अनुभव एवं स्वयं आम बने रहने के हुनर को मज़बूत करता है। सुबह दफ्तर आते एवं शाम को वापस लौटते दोनों समय पर अक्सर बसों में भारी भीड़ होती है और सफ़र खड़े रहकर भी पूरा किया जाता है। बस की सवारियों में विभिन्न विद्यालयों एवं संस्थानों के छात्र छात्राएँ, नौकरी पेशा वाले लोग, मजदूर, गृहिणियाँ, सेवानिवृत्त बुज़ुर्ग बुज़ुर्ग महिलाएँ, अन्य तबके के लोग मुख्य रूप से होते हैं। बुज़ुर्गों को पहले सीट देने की मर्यादा में बहुत क्षरण हुआ है। इसके पीछे का कारण नियमित सफ़र भी है। मर्यादा का निर्वहन कमोवेश आपको रोज़ बिना सीट सफ़र करवाएगा। आज मर्यादा की रक्षा हेतु किसमें इतनी ताकत बची है? बहरहाल, जो बात आपसे बांटना चाहता हूँ उस पर आते हैं। एकदम एक ताज़ा मामला है। कल ऑफ़िस से एक साथी जिनके पास अपनी गाड़ी है के साथ निकला। उन्होंने मुझे धर्मपुर में छोड़ा। इस स्थान से मेरे घर बालावाला जाने के लिए बस मिलती है। लगभग 10-15 मिनट के बाद लदी फदी बस आई और मैं तेज़ी के साथ पीछे वाले गेट से अंदर घुसा। सिटी बसों के एक दृष्टि से मैं आपका परिचय करवाऊं। इनको अपने परिपथ में अनेकों नाकों पर समय की प्रतिबद्धता हेतु जांचा जाता है। समय पर न पहुँचने पर भी भारी आर्थिक दंड की व्यवस्था है। इस कारण बस में चढ़ने और उतरने के लिए आपके पास न्यूनतम वक्त ही होता है। नज़र हटी तो दुर्घटना घटी। बस ठसाठस थी। मैं स्थान बनाते हुए थोड़ा आगे खिसका और हाथ के बैग को कैरियर पर रख दिया। इधर मैंने यह भी देखा है कि बसों में लगेज हेतु नियत स्थान होने के बावजूद लोग अपना सामान कंधों पर लादे रहते हैं, जिससे सहयात्रियों को भारी असुविधा होती है। ऐसा अविश्वास के कारण ही होगा। अपना बैग रखने के उपरांत मैं थोड़ा आश्वस्त हुआ भीड़ प्रत्येक स्टेशन पर बढ़ जाती थी। बगल में एक मज़बूत कद कद काठी का व्यक्ति खड़ा था, जो आवश्यकता पड़ने पर धक्के की तीव्रता को बढ़ा रहा था। उसके बगल से स्पष्ट था कि वह शारीरिक मजबूती वाला कोई काम करता होगा। उसके धक्कों से मुझे चिढ़ हो रही थी, लेकिन जैसे ही मैं उसके ओर नज़र घुमाता, वह मुस्कुराते देखता। लगभग आधा सफ़र पूरा हो चुका था। बस कंडक्टर रास्ता बनाते हुए किराए के लिए मेरी ओर बढ़ा। मैंने भी यांत्रिक भाव से अपना बटुआ निकालने के लिए पैंट के पीछे वाले पॉकेट की ओर हाथ बढ़ाया। मेरा हाथ जहाँ तक रुक गया, जेब में पर्स नहीं था। आगे पीछे सभी जेबों को तलाशने के बाद मुझे होश आया, आज तो पर्स गायब हो गया, मेरा पर्स आज गया। अरे मेरा पर्स कहाँ गया? मैं चिल्लाया। बस में आसपास के यात्री मुझे कौतूहल से देखने लगे। क्या हुआ, कैसे हुआ, कितने रुपए थे और क्या क्या था? ये सभी प्रश्न और से अलग अलग तरीके से पूछे जा रहे थे। मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा था। तभी तो मज़बूत का कद काठी वाला अपनी जेबों में हाथ फिराता हुआ बोला, कितना लड़का लोग बीच में गाड़ी से उतर गया, कौन जाने उन्होंने ही क्या पता। अरे भाई कंडक्टर यार, मेरा पर्स किसी ने मार लिया। मैंने कुछ कार्रवाई की आशा में कहा। वो बोला, अब इसमें क्या किया जा सकता है, देखिए कहीं गिर गिरा गया तो नहीं। अरे यार, रुपए की तो कोई बात नहीं है, लेकिन उसमें तो मेरा ATM, Aadhaar card, PAN card, बहुत सारे कागजात हैं। अरे बताओ, बेचारे के साथ बुरा हुआ, कुछ बुजुर्ग महिलाओं ने ढाढ़स दिया। पर क्या करूं? एक क्षीण आशा के साथ मैंने अपने साथी को फ़ोन लगाया, सुनो यार, गाड़ी में मेरा पर्स तो नहीं रह गया क्या? मिल नहीं रहा है। कुछ ही देर में रिटर्न कॉल आई, गाड़ी में तो नहीं है सर, मार दिया किसी ने यार, गड़बड़ हो चुका है, चलो देखते हैं। मैंने फ़ोन काट दिया। इस दौरान अनेक लोग उत्सुकता के साथ हमारी वार्ता सुन रहे थे। अब मैं कंफर्म हो चुका था कि पर्स चोरी हो चुका है, एटीएम लॉक करवाने पड़ेंगे। फिर भी मेरी नज़र उस मजबूत व्यक्ति की ओर उठ जा रही थी। धक्का यदि दे रहा था, लग भी ऐसा रहा था कि जब मैंने पर्स खोने की बात कही थी तो कैसे इसने अपनी जेबों को टटोला था। काफ़ी हद तक मेरा शक पुख्ता हो जा रहा था, लेकिन सीधे सीधे इल्ज़ाम कैसे लगा सकते हैं। हाँ, आप ही तो मेरी पीछे खड़े थे, धक्का भी लगा था, क्यों कुछ तो बताओ यार। मैं सब्र खो चुका था। देखो साहब, मेरा दुकान है।
इधर चलो, मेरे साथ कोई शक नहीं होना चाहिए। अब ये तो नहीं कहा जा सकता कि जरा अपनी जेब दिखाओ भैया। अगर शक गलत निकला तो मैं मन ही मन सोचा, अब तो क्या परेशान होना, मारो गोली, हो गया तो हो गया, खो गया तो खो गया। पूरी दुनिया घूमता हूँ, लुटे भी तो अपने घर में, कमाल है। चिन्हित व्यक्ति भी उतर गया, अब तो बात ही खत्म। मेडिकल कॉलेज कंडक्टर की आवाज़ सुनाई दी, भाई मेरा नंबर नोट कर ले, बस मैं यदि मिल गया तो मुझे फ़ोन कर देना, मैं यहीं रहता हूँ। अरे अंकल, जो होना था वो हो गया, आइए जल्दी उतरिए, किराए की कोई बात नहीं, आते जाते एहसान ठोक गया। यहाँ हालत बिगड़े हैं, कमबख्त उस पर भी डायलॉग मार रहा है। चूहे की जान निकली जा रही है और बिल्ली को मज़ा आ रहा है। चलो जो हुआ सोचते हैं। बस से नीचे उतर गया। हद है यार, ये तो वही बात हुई कि शहर का गुंडा गाँव में पिट गया, अब घर में भी चेंचे होगी। अच्छा सोचता हूँ कि मैंने पर्स को आखिरी बार कहाँ और कब किस लिए जेब से निकाला था। ऑफिस में शादी का न्योता देने के लिए पर्स निकाला था, उसके बाद नहीं, फिर तो तभी जेब छुई थी जब बस का किराया देना था। एक आशा फिर जागी, तुरंत फ़ोन निकाला, हेलो योगेश यार, मेरा पर्स नहीं मिल रहा, ज़रा ऑफिस जाकर देखना, शायद वहीं छूट छूटा तो नहीं, दराज में देखो। ठीक है साहब, अभी देखता हूँ। थके कदमों से मैं घर में घुसा और मरियल सी आवाज़ में पर्स वाली बात बताई। वही सब कैसे, क्यों, किस लिए, आदि आदि। अरे रुको भाई, पहले एटीएम बंद करवाता हूँ। कागजात निकालकर कार्रवाई शुरू हुई और एक कार्ड को लॉक भी करवा दिया। तभी फ़ोन की घंटी बजी। संयत रहते हुए मैंने पूछा, हाँ योगेश, पर्स यहीं है साहब? ओह अच्छा, कहाँ? उसे अपने पास संभाल लेना, कल ले लूँगा। अरे मिल गया भाई, ऑफिस में ही छूट गया था। तभी मैं कहूँ, देश दुनिया घूमी, आज तक ऐसा नहीं हुआ, ऐसा हो नहीं सकता था। तभी मुझे तो मजबूत कदकाठी वाले व्यक्ति की याद आ गई जो मेरे शक के दायरे में बहुत देर तक घूमता रहा। और जब उसे मेरे हाव भाव और बातचीत से यह एहसास हुआ कि उस शक शक पर जो मैं उस पर कर रहा था, तो कैसे उसने अपनी दुकान पर चलने को और तलाशी लेने की बात कही थी। अगर मैंने सरेआम उससे तलाशी देने की बात कह दी होती तो क्या होता। मैं गलानी से भर उठा। हम व्यक्ति के पहनावे, आर्थिक स्थिति, शिक्षित तथा कथित हम जैसे न होने आदि तमाम पूर्वाग्रहों के चलते रोज न जाने कितने स्वाभिमानों को चकनाचूर करते हैं। धिक्कार है हमारी सोच को।
जल्दी ही उस भाई को ढूंढकर उससे अवश्य माफ़ी मांगूँगा। Thank you.